टॉप बेस्ट कैमरा स्मार्टफून अंडर 8000 तो बई अगर आपका बजिट 8000 है 8000 के बजिन वेज में आप एक कैमरा स्मार्टफून लेना जाते हो यह वीडियो मैं स्पेशली आपके लिए कर रहा हूं तो बात करते हैं सीधा नम्बो 5 की बात करूँ नम्बो 5 पर यार मैंने रखा है Samsung Galaxy M02 को तो यह सबसे पहले स्प्राइज रेंज में मुझे बहुत ऐसे बंदे मैं सीखते हैं जिनको Samsung का ही स्मार्टफून चाहिए होता है अगर आप भी उनमें से आता हो तो आपके लिए पोफेक्टी लोग सकता है Samsung Galaxy M02 ठीक है अगर मैं स्म में बहुत अगरा देखनी को मिल जाता है ज्यादे समय खराब नहीं करूंगा बात कर लेते सीधा में स्पैसिफिकेशन की तो यहां डिस्प्ले की बात करूँ इसमें आपको 6.5 इंच की PLS LCD देखनी को मिल जाते है प्रसेसर की बात करूँ तो यहार में स्पैसिफिकेशन में आपको बता दिया है अगर आपको एक नाँचानी स्मार्टफून चाहिए अपके लिए पर फरक्ट डील हो सकता है आप ही स्मार्टफून के और जा सकते हो आगे बात कर लेते हैं नंबर 4 की नंबर 4 की बात करूँ, नंबर 4 पर यार मैंने रखा Redmi 9A को तो यार अगर आप Redmi लवरो आपके लिए ये smartphone perfect हो सकता है अगर आपका budget 8000 है ज्यादा समय खराब नहीं करते हैं बात कर लेते हैं main specification की थोड़ा से deeply बता देता हूँ, आपको पता चल जाएगा कि आपको smartphone में क्या देखने को मिलेगा तो display की बात करूँ, आपको 6.53 inch HD plus display देखने को मिल जाते है processor की बातों को mid attack, helo G25 देखने को मिल जाता है storage की बात करूँ, आपको 2 GB RAM मिल जाते है plus 32 GB storage प्लस आप expandable भी कर सकते हो, बैटरी की बात करूँ आपको 5000 mAh की बैटरी मिल जाती plus 10 Watt का fast charger, camera की बातों को 30 MB Excel के साथ camera देखने को मिल जाता है, selfie की बातों को 5 MB Excel के साथ selfie देखने को मिल जाते है अब price की बात करूँ, इसका price आपको 7,000 किसे लेकर, 8,000 के budget range में Redmi 9A देखने को मिल जाएगा तो यार, main specification में आपको बता दिया Redmi 9A के, अगर आप ये smartphone के आउट जाना जातों भी आपके smartphone के आउट भी जा सकते हो इसके color वगर आप ये प्यारे देखने को मिलते है तो भी अगर आप Redmi Lover आपके लिए ये smartphone perfect deal हो सकता है अब यहां के बात कर लेते है number 3 की number 3 की बात को रहे number 3 पर यार मैंने रखा Realme C11 को तो सबसे पहले बई, मैं आपको ये चीज़ बता देना चाते हो अगर आपको color design वगरा matter करते है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा सही चीज़ होने वाली है Realme C11 इसके color हो गया, इसका design हो गया सच में बहुत ही ज़्यादा तगरा अगर आपको design and color गरा matter करते है आपके लिए perfect deal होने वाला है Realme C11 तो बात कर लेते हैं इसके specification की इसके specification भी आपको बहुत ही ज़्यादा तगरे देखने को मिल जाते है जो कि 60 refresh rate के साथ देखने को मिलेगी प्रोसाइसर की बातों को media deck helio जी 35 देखने को मिल जाते है जो कि 12 nanometer technology के साथ बेज जाते है तो बहुत अगर आपने gaming करने है आप normally easily जो है वो curves अक्ट आपको को भी problem issue नहीं आने वाला बेंटरी की बातों को 5000 damage की बेंटरी मिल जाती है प्लस आपको 10W का fast charger देखने को मिल जाता है camera की बात करूं आपको dual camera मिल जाता है 30 max plus 2 megapixel के साथ selfie की बात करूं आपको 5 megapixel selfie देखने को मिल जाते है storage की बात करूं यह दो बड़ में देखने को मिलेगा अगर आपके बड़र में सेट बैड़ता है आप जा सकते हो realme c11 के और तो यहर मेन स्पेसिफिकेशन में आपको बता जी है realme c11 के तो अगर आप इस स्मार्टफून के और जाना जाते हो आप जा सकते हो color, design, look wise भी बहुत ही ज़्यादा सही है आप इसके और जा सकते हो प्लस मैं आपको बता देना चाहते हो इसका जो बाइंक लिंक है में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हो सभी के दियों है जो भी आपको सही रखते है आप उसके और जा सकते हो आगे बात करेते है number 2 की number 2 की बात करूं number 2 पर यार मैंने रखा है POCO C3 को अगर इस स्मार्टफोन की बात करूं सबसे पहले इसका भी डिजाइन लोक विगर आपको अपर देखने को मिल जाता है specification के according पूरा loaded processor की बात करूं इसमें आपको MediaTek Helio G35 देखने को मिल जाता है इसका budget आपको 7500 के budget से लेकर आपको 8200 के budget बेंज में POCO C3 देखने को मिल जाएगा तो में आपको बता दिया POCO C3 कि अगर आप इस स्मार्टफोन के और जाना चाते हो आप इसली नामनी जा सकते हो आपको कोई भी प्राब्लम इस्यू नहीं आने वाला अगर आपने hardcore gaming भी करने हैं आप इसली नामनी कर सकते हो अब आगे बात कर लेते हैं number one की number one की बात करें number one पर यार मैंने रखा infinix smart four plus को तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है कि यह number one पर है तो बहुत ही ज़्यादा तगड़ाई भी आपके बज़र विच में सेट बैड़त आप उसके और जा सकते हो अभी बात कर लेते हैं infinix smart four plus के में स्वाश्य की शिन की तो यह डिस्प्ले की बात कुरूँ इसमें आपको 6.82 इंच की HD plus दिस्प्ले देखने को मिल जाते है प्रसेसर की बात कुरूँ इसमें आपको इसमें ट्रिपल कैमरा मिल जाता है इसमें आपको सेल्फी देखने को मिल जाते है प्राइज की बात करूँ आपको साथ अजार से लेकि आट अजार के बड़ी रिंज में infinix smart four plus देखने को मिल जाएगा तो यहार में आपको इतनी चीज़ बता दिना चाहते हो अगर आपका बचल तक आपको सब्सक्राइब आएड़ थाउजड रहता है यहां इस प्राइज में आपको कैमरा तगड़ा नहीं देखने को मिलने वाला है एंड जो परसेसर है वह भी आपको जहाँ वह वह आवे जेखने को मिलेगा उसके बाद आपको सब्पर अंप्र डिस्प्लेय बिल्क मेरा बजट हो था साथ से आठेजार बजट तो मैं जाता रियमनी सी 11 के यह दोनों स्मार्टफून ट्रस्टेड ब्रेंड है टॉप ब्रेंड में से आते हैं लोगों का ट्रस्ट बना हुआ है अगर आप भी जाना जातों लिंक मैंने बायों में दिया हुआ है अगर मेरी वास सही नहीं आती होगी तो उसको ग्नूर कर दना मेरी सेध नहीं ठीक है तो इसलिए मैं ऐसे बहुत रहा हुआ हुआ है तो भी मेलते नेक्स वीडियो में डिवीडियो के साथ या थेंक्यू क्या एंस बढसे हुआ है हुआ है तो इसलिए हैं याउ मेरी जारे झाल झाल